हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बताएंगे आपको बीए पंचम सेमेस्टर के co curriculum paper analytical ability and digital awareness के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जिन कॉलेजों का एग्ज़ाम हो गया है उनके लिए तो कुछ नहीं कह सकते, तो जिन कॉलेजों का अभी तक analytical ability and digital awareness का पेपर नहीं हुआ है तो वो इस वीडियो को ज़रूर देखें, उनके लिए यह महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा, यानी कि एक तरह से मॉडल पेपर होगा। तो जो आपका पेपर होगा को सर्कुलम का वह एमसीक्यू होगा, यानी ओएमआर सीट पर होगा। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो निम्नलिखित अक्षर क्रम के आगे क्या आना चाहिए? तो इसमें से निम्नलिखित अक्षर क्रम के आगे क्या आना चाहिए, तो इसका राइट आंसर क्या है, यानी कि ए बी सी डी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए ए ए बी दिया है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लास्ट वाला देखिएगा बी सी डी ई दिया है, और यहाँ पर इसका पूरा क्रम क्या है, ए बी सी डी। तो डी के बाद क्या आएगा, ई आएगा। तो हमारा आंसर कौन सा सही होगा, हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या है, ई इसका राइट आंसर होगा। इस तरह से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की तो संभावनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है S L U A Y J V E I N O Q G Z B D R H निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो यहाँ पर प्रश्न चिन्ह दिया गया है, तो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, यहाँ पर दिया है L A U J Y I E G, तो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, क्यू एच आएगा। क्या आएगा, क्यू एच आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की विशेषता नहीं है। तो आईक्यू, आईक्यू जो है वह कंप्यूटर की विशेषता नहीं है। बाकी सब क्या है, बहुमुखी प्रतिभा, यथार्थता, तत्परता, यह सभी क्या है, कंप्यूटर की विशेषताएं हैं, लेकिन आईक्यू क्या है, नहीं है। तो कंप्यूटर के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का मस्तिष्क है? सीपीयू क्या है, कंप्यूटर का मस्तिष्क है। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। एएलयू का फुल फॉर्म क्या होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। और सीयू का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी इकाई होती है। तो कंप्यूटर में डेटा की जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे हम बिट कहते हैं। क्या कहते हैं, बिट। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर के संचालन को नियंत्रित करने के लिए डिजाइन किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर के संचालन में को नियंत्रित करने के लिए डिजाइन किया गया है, तो उसका क्या नाम है, उसका नाम है सिस्टम सॉफ्टवेयर। यानी सिस्टम सॉफ्टवेयर का मतलब होता है जो आपके कंप्यूटर में पहले से ही मौजूद है, जैसे मोबाइल में पहले से मौजूद रहता है, सेटिंग मौजूद रहता है और प्ले स्टोर मौजूद रहता है और यूट्यूब मौजूद रहता है, वो सब क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर, वो पहले से ही इंस्टॉल किए गए हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है? इसे हमें प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना पड़ता है अपने से, ठीक है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर इसका राइट आंसर है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर के भौतिक उपकरण हैं? तो इनमें से कंप्यूटर का जो भौतिक उपकरण है, जो यानी कंप्यूटर के अंदर जो पहले से मौजूद होता है, तो उसे हम कंप्यूटर का भौतिक उपकरण कहते हैं। तो यहाँ पर सिस्टम सॉफ्टवेयर इसका राइट आंसर होगा। यह कंप्यूटर में यानी यह कंप्यूटर का भौतिक उपकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण कंप्यूटर को कंप्यूटर और बाहरी दुनिया के बीच संचार प्रदान करता है? यानी कि जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर और बाहरी दुनिया के बीच संचार प्रदान करता है, कौन सा उपकरण? आई और ओ। यह जो क्या करता है, कंप्यूटर और बाहरी दुनिया के बीच संचार को आदान प्रदान करता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का प्रकार नहीं है? तो डिजिटल, एनालॉग और हाइब्रिड, ये सभी कंप्यूटर के क्या हैं, प्रकार हैं। यानी कि आपको डिजिटल रूप में कंप्यूटर मिलेगा, एनालॉग कंप्यूटर भी मिलता है, हाइब्रिड मिलता है, लेकिन आपको रिमोट नहीं मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर डी यह कंप्यूटर का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर शब्दावली में से एक शब्द उस प्रौद्योगिकी में परिवर्तन है जिसका उपयोग कंप्यूटर द्वारा किया जा रहा है, किया जा रहा है या किया जा रहा था। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर कौन से होगा? डेवलपमेंट यानी विकास। ठीक है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। Next question, V L S I micro processor पर आधारित जनरेशन है, यानी कि V L S I micro processor पर आधारित कौन सा जनरेशन है? तो कौन सा जनरेशन है? फोर्थ जनरेशन है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कंप्यूटर में जो डिजिटल डेटा पर काम करता है, एक कंप्यूटर जो डिजिटल डेटा पर काम करता है उसे हम डिजिटल कहते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आ, कौन सी सीपीयू की आ, का मुख्य कार्य है, यानी में से कौन सीपीयू का मुख्य कार्य है? तो एग्जीक्यूटिव इंस्ट्रक्शन यानी कि दिए गए कोड को एग्जीक्यूट करना और यह सीपीयू का काम होता है। एग्जीक्यूटिव इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना, उसे रन कराना। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारे क्वेश्चन में दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का प्राथमिक स्टोरेज डिवाइस है, यानी कि सबसे पहला स्टोरेज डिवाइस कौन है? रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसमें हम अपने डेटा को सेव कर सकते हैं और रोम में हम क्या करते हैं, डेटा को खाली रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। उसके बाद जो डेटा होता है वह हमारा रैंडम एक्सेस मेमोरी में चला जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है।
निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है? इनमें से कौन जो है आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है? मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, स्कैनर। तो इनमें से जो मॉनिटर है हमारा क्या है, यह आउटपुट क्या है, डिवाइस का उदाहरण है। यानी कि जो भी कुछ हम देखते हैं टीवी में वो क्या है, आउटपुट है, अंदर से चल रहा है। कीबोर्ड, माउस, स्कैनर ये सभी क्या है, इनपुट डिवाइस है, यानी अंदर कार्य करते हैं। और यह है रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, आर ओ एम का फुल फॉर्म क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी होता है। यानी कि इसमें हम केवल डाटा को पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं, लेकिन इसमें डेटा सेव नहीं होता है। और रैंडम एक्सेस यानी आर ए एम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसमें हम डेटा को सेव कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं। यहाँ पर असेस दे दिया यानी डेटा को हम सेव कर सकते हैं। तो रैम का फुल फॉर्म होता है random access memory. Next question दिया गया हमारा, एम एस वर्ड में पोर्ट्रेट और लैंडस्केप के उदाहरण हैं। तो जो पोर्ट्रेट होता है इस, इस तरह से क्या होता है, पोर्ट्रेट इस प्रकार से होता है, पेज दिया गया है और इस प्रकार से होता है। तो एम एस वर्ड में इन दोनों का मतलब क्या होता है, पेज ओरिएंटेशन से, यानी कि इनका नाम होता है, इनको हम पेज ओरिएंटेशन के नाम से भी जानते हैं, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। ठीक है, एम एस वर्ड में अंतिम क्रिया को पूर्ववर्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? तो यानी जो भी पूर्ववर्ती क्रिया यानी जो पहले क्रिया कर चुके हैं उसे हम वापस लाना चाहते हैं, यानी कि गायब करना चाहते हैं, तो कंट्रोल जेड के माध्यम से उसे हम वापस ला सकते हैं, गायब कर सकते हैं, सॉरी, ठीक है, कंट्रोल जे के माध्यम से उसे हम डिलीट कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एम एस वर्ड में वाटर मार्क बटन किस टाइप के अंतर्गत आता है? एम एस वर्ड में जो वाटर मार्क बटन आता है वो किस टाइप के अंतर्गत है? यानी कि आपने देखा होगा कि किसी पेज के अंदर या किसी डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जो होता है उसमें हल्का हल्का सा पीछे की तरफ दिखता है, जो उसे डॉक्यूमेंट मतलब वाटर मार्क कहते हैं। तो एम एस वर्ड में वाटर मार्क बटन किस टाइप के अंतर्गत आता है? तो डिजाइन टाइप के अंतर्गत आता है, क्योंकि ये सभी डिजाइन से रिलेटेड हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका भी राइट आंसर है। एम एस वर्ड में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स खोलने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? यानी कि एम एस वर्ड में हम फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को बिना यानी कि माउस दबाए, माउस को क्लिक किए खोलना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? तो कंट्रोल प्लस डी के माध्यम से हम एम एस वर्ड में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को ओपन कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या है, बी इसका राइट आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा keyboard shortcut M S Word में सेव एज विकल्प खोलता है? तो कौन सा कीबोर्ड खोलता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आपको कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताना है। तो आ, किस माध्यम यानी किस की के माध्यम से हम सेव एज कर सकते हैं?
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से यहाँ पर दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग टेक्स्ट का रंग बदलने के लिए किया जाता है एक एम एस वर्ड दस्तावेज में, यानी कि एम एस वर्ड के अंदर हम किसी टेक्स्ट का रंग बदलने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, तो फॉन्ट कलर का उपयोग करते हैं किसी टेक्स्ट का रंग बदलने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में रूलर विकल्प को इनेबल करने के लिए निम्न में से किस टैब का उपयोग करते हैं, यानी कि जो एम एस वर्ड के यहाँ पर लेफ्ट और राइट में जो इस तरह का रूलर बना होता है, इस तरह का रूलर जो बना होता है, इसमें नंबरिंग किया हुआ जाता है, उसको इनेबल करने के लिए हम किस शॉर्टकट कुंजी का यानी किस टैब का उपयोग करेंगे, दृश्य टैब का यानी कि व्यू टैब का उपयोग करेंगे। व्यू मेनू में पाया जाता है रूलर इनेबल करने का यानी कि ऑप्शन, ठीक है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, व्यू मेनू में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में डिफ़ॉल्ट जूम स्तर कितना होता है, यानी कि एम एस वर्ड में जब जब भी हम किस एम एस वर्ड को ओपन करेंगे तो उसमें डिफ़ॉल्ट जूम स्तर कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, यानी आप इसे कम भी कर सकते हैं। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एम एस वर्ड का वैध प्रारूप क्या है, यानी कि एम एस वर्ड का वैध प्रारूप क्या है, एम एस वर्ड का नाम क्या है, वैध प्रारूप नाम क्या है, तो dot D O C X के माध्यम से हम एम एस वर्ड का यानी कि फाइल को सेव करते हैं, dot D O C X के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सटेंशन नेम होता है dot D O C X, ठीक है। तो एम एस एक्सेल में मान्य डेटा प्रकार, इनमें से कौन एम एस एक्सेल में मान्य डेटा प्रकार नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा एक वैलिड डेटा प्रकार नहीं है एम एस एक्सेल में, तो कौन नहीं है, वर्ड। वर्ड क्या है, प्रेजेंटेशन, यहाँ पर बी ऑप्शन यहाँ दिया गया है, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। एम एस एक्सेल क्या होता है, तो एम एस एक्सेल क्या है, एक प्रकार का स्प्रेडशीट प्रोग्राम होता है। इसमें हम यानी कि स्प्रेडशीट, इसमें हम रिजल्ट बना सकते हैं, बहुत सारे प्रेजेंटेशन भी बना सकते हैं। तो एम एस एक्सेल क्या है, एक प्रकार का स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आशा करते हैं आप तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद हो, होगा, अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यह वीडियो बी ए पंचम सेमेस्टर के को सर्कुलर पेपर के लिए है, अत्यंत महत्वपूर्ण है यदि एग्जाम आपका नहीं हुआ है। तो एम एस एक्सेल स्प्रेडशीट पंक्ति के रूप में नामित, यानी कि जो एम एस एक्सेल में स्प्रेडशीट पंक्ति होता है उसका नाम किस तरह टाइप से होता है, एक दो A B C D A one B one C one, एक दो यहाँ पर दिया गया है रोमन अंक में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, A one B one C one के रूप में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वर्कशीट में कॉलम और पंक्ति के प्रतिच्छेदन को क्या कहते हैं, तो प्रतिच्छेदन को हम क्या कहते हैं, इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताया जाएगा, यदि आपको आता है तो इसको बताइएगा ज़रूर, नहीं तो हम कमेंट बॉक्स में आपको बता देंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला में दाईं ओर सत्रहवां अक्षर कौन सा हो, होगा? अंग्रेजी वर्णमाला में जो दाईं ओर का सत्रहवां अक्षर है वह क्या होगा? तो इसको सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका है आपको एक यानी कि छोटे से यानी कि बॉक्स यानी कि बॉक्स में बनाकर या तो फिर रफ कार्य में जहाँ पर लिखा रहता है, पेपर में लिखा रहता है, आपके जो क्वेश्चन बुकलेट होता है वहाँ पर पीछे साइड में रफ कार्य लिखा रहता है, तो आप वहाँ पर ए से लेकर जेड तक लिख लीजिए और इसको सॉल्व करने का सबसे तरी, अच्छा तरीका वही है। अंग्रेजी वर्णमाला के दाईं ओर सत्रहवां अक्षर पर क्या आएगा? तो सत्रहवां अक्षर पर क्या आएगा हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, जे आएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसे टिक करिएगा ज़रूर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला के दाएँ से दसवें के बाएँ, दाएँ से यानी कि दाएँ से दसवें के बाएँ स्थान पर क्या आएगा? तो हमारा आई आएगा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप इसको सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका है, आप अब ए बी सी डी लिख लेंगे, आप सॉल्व कर जाएंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथ के भी क्वेश्चन, रीजनिंग के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है, एक ग्रुप में अस्सी लोग हैं, एक ग्रुप में अस्सी लोग हैं, तीस लोग पुरुष हैं, तो महिलाओं का प्रतिशत क्या होगा? तो एक ग्रुप में क्या है, अस्सी लोग हैं, उसमें से तीस पुरुष हैं, तो महिलाओं का संख्या कितना होगा? तो महिलाओं का संख्या कितना होगा, महिलाओं का प्रतिशत कितना होगा? तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? तो इसका right answer option number C इसका राइट आंसर है, बासठ पॉइंट फाइव जीरो परसेंट इसका राइट आंसर आएगा। क्या आएगा? बासठ पॉइंट फाइव जीरो इसका राइट आंसर आएगा। इसका राइट आंसर बासठ पॉइंट पचास कैसे आएगा? देखिए यहाँ पर अस्सी क्या दिया गया है, अस्सी मतलब अस्सी का ग्रुप है, उसमें से तीस पुरुष है, तो कितनी पचास तो महिलाएं हो गई, ठीक है। अब इसका हम प्रतिशत कैसे निकालेंगे? तो अस्सी यहाँ पर इसका हम प्रतिशत कैसे निकालेंगे, यहाँ पर हाँ यहाँ पर क्या थी, अस्सी में से तीस पुरुष थे तो पचास महिलाएं थी। अब यहाँ पर हम पचास भागे अस्सी कर देंगे और इसका प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर जीरो से जीरो कट गया। फिर उसके बाद यहाँ पर दो चौक आठ हो गया और यहाँ पर दो पंचे दस, यानी कि पचास इंटू क्या कर देंगे, पचास इंटू पाँच कर देंगे, क्या पाँच कर देंगे, बट्टे में चार कर देंगे। यहाँ पर दो सौ पचास बट्टे में कितना आएगा, देखिएगा तो दो सौ पचास बटे में चार आएगा, तो चार छंग चौबीस, फिर यहाँ पर चार कितना बचा, एक बचा, चार दूनी आठ, तो बासठ पॉइंट पचास इसका आंसर आएगा। इस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पांच संख्याओं का औसत तीस है और तीन संख्याओं का योग सौ है तो अन्य दो संख्याओं का औसत कितना होगा? ठीक है, यदि पांच संख्याओं का औसत कितना है, तीस है, तो यहाँ पर आ, हाँ पांच संख्याओं का औसत तीस है, ठीक है, तो तीन संख्याओं का योग कितना होगा? तीन संख्याओं का योग कितना पूछा है, तो पांच संख्याओं का योग कितना होगा? यहाँ पर डेढ़ सौ आ जाएगा, ठीक है, डेढ़ सौ आ जाएगा। तो तीन संख्याओं का योग क्या होगा? अन्य दो संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर अन्य दो संख्याओं का औसत कितना होगा? यहाँ पर हाँ तीन संख्याओं का औसत कितना है? योग सौ है, तो अन्य दो संख्याओं का औसत कितना होगा? यहाँ पर इसे दो से भाग कर देंगे तो यहाँ पर पचास आ जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पच्चीस इसका राइट आंसर है। श्रृंखला एक छः तेरह बाईस तैंतीस में अगला पद क्या होगा? तो अगला पद क्या होगा? तो यहाँ पर पूछा है श्रृंखला एक छः तेरह बाईस तैंतीस में अगला पद क्या होगा? तो अगला पद क्या होगा? छियालीस होगा। छियालीस कैसे आया? यहाँ पर तैंतीस में क्या मतलब तैंतीस और बाईस के बीच कितने का अंतर है? तो यहाँ पर तेरह का अंतर है। यहाँ पर तेरह से जब तेरह को हम प्लस कर देंगे तो यहाँ पर छः आ जाएगा, यहाँ पर चार यानी छियालीस। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारा क्वेश्चन दिया है श्रृंखला A B C A B D C D F E F G और जी एच जे में अगला पद क्या होगा? तो जी एच जे में अगला पद क्या होगा? जी आई जे के एल, ठीक है, I J L. Option number C क्या है इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर सी इसका right answer, I J L इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, दिया गया है कि बी का भाई ए है और बी सी की पुत्री है, तो ए के पिता डी हैं, तो सी डी किस प्रकार का संबंधित है? तो सी डी पत्नी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, बी क्यों का पिता है, बी क्यों का पिता है, बी के केवल दो बच्चे हैं, क्यों आर का भाई है, आर पी की बेटी है, ए पी की नवाजी यानी वही पोती वोती हो गया। अगला यानी कि यस ए का पिता है, तो यस और क्यों का संबंध किस प्रकार का है? बहनोई का है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी कूट भाषा में मास्टर को S M R E T लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में कैरेट को हम किस प्रकार लिखेंगे? तो है यहाँ पर दिया है, यदि किसी कूट भाषा में मास्टर को स्मार्ट लिखा जाता है तो कूट भाषा में कैरेट को किस प्रकार लिखेंगे? तो यहाँ पर देखिए यस वाला इधर आ गया, यम वाला इधर आ गया, तो यस ए वहीं पर है और यस यम यहाँ पर आ गया, तो यस ए यम यहाँ पर देखिए शुरू का अक्षर तीन अक्षर यस ए यम मिल रहा है, तो यहाँ पर कैरेट को किस प्रकार लिखेंगे? यहाँ पर आर लिखेंगे और यहाँ पर सी लिखेंगे, आर ए सी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा मिल रहा है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, यदि किसी कूट भाषा में रांग को ग्रोन लिखते लिखा जाता है तो राइट को कैसे कोड किया जाएगा? यहाँ पर देखिए उल्टा कर दिया गया है। रांग का उल्टा क्या हो जाएगा? रांग का उल्टा यानी कि आपको डब्ल्यू के स्थान पर जी, एन और आर के स्थान पर एन और आ, ओ के स्थान पर ओ दिया गया, यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर रांग यानी कि यह रांग का उल्टा कर दिया गया है, ग्रोन हो गया है। तो इसी प्रकार राइट का उल्टा क्या होगा? T H G I R होगा। यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी अभिव्यक्ति सत्य है? यदि किसी अभिव्यक्ति आर क्यू से यानी कि बड़ा है, आर क्यू से बड़ा है तो equal to A less than यानी बड़ा है यस से तो छोटा है टी से यस, तो पूर्णतः सत्य है। तो कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर बी कथन क्या हमारा सही है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आपको क्वेश्चन यह अच्छा लगा होगा तो यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यह वीडियो भी ये पंचम सेमेस्टर के co curriculum course analytical ability and digital awareness का है। धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। इस वीडियो का pdf आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा।